हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ हम सबका फेवरेट समोसा लेकर आई हूँ। जी हाँ, बहुत ही आसान तरीके से आज हम घर में समोसा बनाएंगे। तो चलिए फिर आज की ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो यहाँ पर समोसा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है दो कटोरी मैदा। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन। इसे हाथों से थोड़ा सा मैश करके डाल लीजिए। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। नमक का यूज़ यहाँ पर थोड़ा सा ही करना है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच रिफाइन ऑयल। तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर नमक, अजवाइन और तेल ही डाला है मैंने अभी। अब पहले इसे अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि तेल डालने पर जो थोड़ी सी गुठलियाँ बनती है ना, वो ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाए। हाथों से मैश कर लीजिए बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे गूँथेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने दो कटोरी मैदे के लिए दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है। इतना ही तेल लेना है आपको, ज़्यादा कम नहीं। अब इसमें ना थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार करेंगे। तो समोसा ना सबको पसंद होता है और अधिकतर क्या होता है, हमारा मन करता है पर मार्केट जाने की इच्छा नहीं होती कि हम मार्केट जाएं और लेकर आएं। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आप घर में बना सकते हैं थोड़ी सी मेहनत से। तो क्यों देरी करना चाहिए, फटाफट ये रेसिपी देखिए और घर में ही समोसा बनाइए बिल्कुल आसान तरीके से। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ किया है और इसका सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। ये देखिए बढ़िया से इसका डो तैयार हो चुका है। अच्छे से मिक्स करना है आपको। तो ये तो रेडी है। अब इसे ढक कर हम रख देते हैं, तब तक इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। तो चलिए फिर इसे साइड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने समोसे के लिए लिया है उबले हुए आलू, जिसे मैंने थोड़ा सा मैश कर लिया है। इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, इस टाइम पे इतना ही मैश करना है बस। अब एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम किया है। आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने डालेंगे। कुछ कढ़ी के पत्ते डालेंगे। अब उसके बाद एक कटोरी बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। एक बड़ा चम्मच बारीक कटी हुई अदरक डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। सचमुच बहुत ही टेस्टी और चटपटा यहाँ पर हम आलू का मसाला तैयार करेंगे। अब इसमें एक कटोरी, एक छोटी कटोरी फ्रोजन मटर डालेंगे। आपके पास ना जो भी मटर है, ये फ्रोजन मटर या फिर नॉर्मल ग्रीन मटर, जिस टाइम पे भी आप ये समोसा बना रहे हैं तो आप वो वाला मटर यूज़ कर लीजिए। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, या फिर जितना भी तीखा आपको पसंद है उतना ले लीजिए। अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते तो आप बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी इस टाइम पे डाल लीजिए। जब मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए उसके बाद इसमें आलू ले लीजिए, आलू को डाल लीजिए। उसके बाद हम आलू डालकर अच्छे से भूनेंगे। पहले डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालिए, और एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे हम। तो यहाँ पर ना आलू डालकर मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पे 10 मिनट तक अच्छे से भूना है। लास्ट में इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और वापस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए कितना बढ़िया कलरफुल हमारा आलू का मसाला दिख रहा है। बहुत ही टेस्टी लग रहा है, बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है, सचमुच बहुत ही बढ़िया हमारा मसाला रेडी है। गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसे प्लेट में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। अब चलते हैं मैदे की तरफ़। तो ये मैदे को वापस एक मिनट अच्छे से गूँथ लेंगे। तो चलिए फिर रेडी करते हैं अपना समोसा। तो अब आपको भी ना अगर समोसे को शेप देना कठिन लगता है तो इस वीडियो को देखने के बाद ना आप बहुत ही आसानी से समोसा रेडी कर सकते हैं। बिना किसी सांचे के, बिना किसी मेहनत के बहुत ही आराम से आप समोसा रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक लोई ली थी और इसे गोल रोटी की तरह बेल लिया है और उसे बीच से कट करके आधे को मैंने साइड कर दिया है। इस साइड में मैंने थोड़ा सा पानी लगाया है उंगलियों से, ये देखिए बस इतना ही। अब इसमें आलू का मसाला डाल लेते हैं। तो आप जिस साइज़ का ना समोसा बनाना चाहते हैं, थोड़ा बड़ा या छोटा, उस हिसाब से लोई लीजिएगा और उसे बेलिएगा। मैं यहाँ पर नॉर्मल मीडियम साइज़ का समोसा रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने बीच में मसाला डाला, एक साइड से थोड़ा सा मोड़ कर थोड़ा सा पानी लगाया और वापस से दूसरे साइड को भी इस तरीके से उसके ऊपर इस तरीके से ढककर मोड़ दिया है। कोने को अच्छे से दबा देंगे, इस तरीके से उठा लेंगे। मसाला ज़्यादा हो तो थोड़ा सा अंदर प्रेस कर दीजिए। थोड़ा सा यहाँ पर पानी लगाएँगे हल्का सा उंगलियों से। ऊपर के साइड को इसके ऊपर इस तरीके से कवर करके अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से प्रेस करके चिपका देंगे। तो यहाँ पर ये हमारा एक समोसा तैयार है। सेम इसी तरीके से जो बाकी का हिस्सा था आधा, उसमें भी थोड़ा सा पानी लगाएँगे, मसाला भरेंगे, एक साइड को इस तरीके से ढककर मोड़ेंगे, थोड़ा सा पानी लगाएँगे, हल्का सा। पानी आपको थोड़ा सा ज़रूर लगाना है। अब ये जो साइड है, नीचे का साइड, इसको इसके ऊपर इस तरीके से ढककर कवर कर देंगे। कोने को अच्छे से चिपका देंगे इस तरीके से ताकि वो तेल में खुले ना। अब इसे ना उठाकर आपको अगर लग रहा है थोड़ा सा और मसाला भरना तो यहाँ पर आप थोड़ा सा और मसाला भी भर सकते हैं। जैसे भी आपको अच्छा लगे। अगर आप न्यू न्यू बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा मसाला भरिए, अगर आपको पहले से प्रैक्टिस है तो आप अच्छा सा ज़्यादा मसाला भी भर सकते हैं। फिर से थोड़ा सा पानी लगाकर इस तरीके से ऊपर के साइड को ढककर हल्का सा चिपका देंगे। अच्छे से प्रेस कर लीजिए, दबा लीजिए, सेप दे दीजिए थोड़ा सा, कोनों को अच्छे से चिपका देंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया और आराम से हमारा समोसा तैयार है ये भी। तो यहाँ पर ना जैसे मैंने आपको बताया है, इसे देखकर तो आपको समोसों को सेप देने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, यकीन मानिए। सेम इसी तरीके से सारे समोसे यहाँ पर रेडी कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया सा।
अब चलिए इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने रिफाइन ऑयल गर्म होने के लिए रखा था, इसमें छोटू सा मैदा डालकर चेक कर लेंगे तेल अच्छे से गर्म हुआ है कि नहीं। अब बिल्कुल लो फ्लेम कर देंगे और एक एक करके हम समोसों को डाल लेंगे। जितना भी आप एक बार में फ्राई करना चाहते हैं। समोसे भी फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेते हैं, क्योंकि ना हम इसे लो फ्लेम पे अच्छा सा कलर आने तक इसे फ्राई करते हैं। धीरे धीरे अच्छा कुरकुरा होता है। हाई फ्लेम पे आप इसे फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही जल्दी कलर आ जाएगा और समोसा आपका कुरकुरा नहीं लगेगा। आपका ये जो मैदे का कवर रहता है ना वो आपको बिल्कुल कुरकुरा नहीं लगेगा। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, लो फ्लेम पे इसे फ्राई करिएगा। देखिए धीरे धीरे कितना बढ़िया इसका कलर आता है। बहुत ही टेस्टी, आराम से घर पर ये समोसा आप तैयार कर सकते हैं बिना किसी मेहनत के। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने बताया है। कोई भी रेसिपी को मैं आसान से आसान तरीके से आपको बताती हूँ ताकि आप आराम से उसे बना सकें। सेम इसी तरीके से देखिए यहाँ पर सारे समोसे को फ्राई कर लेना है। लो फ्लेम पे ही आपको सारे समोसे फ्राई करना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे बहुत ही बढ़िया से गर्मा गर्म कुरकुरे और चटपटे समोसे तैयार हैं। साथ में मैंने यहाँ पर टोमेटो सॉस और धनिया पत्ती की हरी चटनी रखी है। जो भी चटनी पसंद है उसे बना लीजिए और फटाफट ये गर्मा गर्म समोसे एंजॉय करिए। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया समोसा हमारा रेडी हुआ है। तो मैं तो चलिए इसे एंजॉय करने और आप जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने। तो फिर मिलते हैं।